हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने बोर्ड परीक्षा 2023 हेतु class twelfth English compulsory का ब्लूप्रिंट जारी कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में आप देख सकते हो कि आपकी जो बोर्ड परीक्षा होने वाली है इंग्लिश कंपलसरी की, उसका पेपर किस तरह का आएगा, उसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो किस टाइप के होंगे, छोटे क्वेश्चंस कितने होंगे और बड़े प्रश्न कितने होंगे और कौन सा प्रश्न किस तरह से पूछा जाएगा, वो इस वीडियो में आप देख सकते हो। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोस अगर आप चाह रहे हो तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जैसे ही नई वीडियो चैनल पे अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। ये बोर्ड द्वारा जारी किया गया Model Paper है जो कि 2023 के लिए रहने वाला है, English Compulsory class 12। जो आपका पेपर होगा वार्षिक परीक्षा का वो 80 नंबर का होगा और जो आपको टाइम मिलने वाला है वो 3 घंटे 15 मिनट मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले जो पेपर दिया होगा उसके ऊपर ही ऊपर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस होगी स्टूडेंट्स के लिए, जो आप देख सकते हो कि आपको सबसे ऊपर ही ऊपर आपको क्वेश्चन पेपर पे अपने रोल नंबर लिखने होंगे। उसके बाद सारे क्वेश्चंस करने कंपलसरी है। उसके बाद तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि आपको प्रत्येक क्वेश्चन का जो आंसर है वो दी गई आंसर बुक के अंदर ही लिखना है, क्वेश्चन पेपर पे आपको नहीं लिखना है। उसके बाद प्रत्येक क्वेश्चन के जो पार्ट में जो दे रखे हैं उस प्रत्येक पार्ट के क्वेश्चन आप एक साथ लिखिएगा। जो पार्ट कर रहे हो तो उस पार्ट के को ही पहले कीजिएगा, बीच में कोई दूसरे पार्ट के क्वेश्चंस उसके अंदर मत लिखिएगा। उसके बाद देखिए पेपर है वो आपका अलग-अलग सेक्शन के अंदर डिवाइड होगा, सेक्शन ए, बी, सी और डी, और सारे सेक्शंस करना कंपलसरी है। तो सबसे पहला जो सेक्शन होगा वो सेक्शन ए होगा और सेक्शन ए के अंदर जो आपको देखने को मिलेगा वो 9 नंबर का होगा सेक्शन ए, और ये अनसीन पैसेज के रूप में होगा। अनसीन पैसेज दिया होगा, आप देख सकते हो आपके स्क्रीन पे, और अनसीन पैसेज के नीचे जो क्वेश्चंस दिए होंगे वो आपको अच्छे से यानी कि देखना है। तो इसमें 9 प्रश्न होंगे। अनसीन पैसेज को पढ़ कर के आपको क्या करना है, उस अनसीन पैसेज से उन 9 क्वेश्चंस का जवाब आपको देना है। तो आपको क्या करना है, देखिए जो 9 क्वेश्चंस होंगे उसमें ये जो 6 क्वेश्चंस आप देख रहे हो ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होंगे। बाकी के जो 3 जो क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन नंबर 7, 8 और 9, ये सेम एज वर्ड वाला होगा, सिनोनिम्स आपको यानी कि लिखना होगा, तो ये 3 अलग से होंगे। अब देखिए दूसरा जो पैसेज है वो भी आप देख सकते हो, जो कि दूसरा पैसेज वो भी अनसीन पैसेज आएगा और अनसीन पैसेज है वो छः नंबर का होगा, छः नंबर का अनसीन पैसेज होगा। लेकिन इसके जो क्वेश्चन आंसर है वो किस टाइप के आपको मिलेंगे वो देखिए। जो क्वेश्चंस इसके अंदर दिए होंगे स्टूडेंट्स वो ऑब्जेक्टिव टाइप मिलने वाले हैं। तो ये एक नई चीज़ है जो आपको नए ब्लूप्रिंट के अंदर आपको देखने को मिलेगा। जो सेकंड जो पैसेज आएगा छः नंबर का पैसेज दिया होगा और जो छः क्वेश्चंस दिए होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। तो इनका जो सही आंसर है वो आपको आंसर शीट के अंदर लिखना है। तो आप देख सकते हो छः क्वेश्चंस को। अब देखिए ये करने के बाद सेक्शंस बी आएगा। पहला सेक्शन रीडिंग का हो गया और दूसरा है वो हो गया राइटिंग का। तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीन जिसमें ऑलरेडी क्लास में बता दिया जा चुका है कि जो शॉर्ट कंपोजिशन है वो चार नंबर का आएगा। शॉर्ट कंपोजिशन दो में से कोई आपको एक करना होगा। जैसे यहाँ पे नोटिस दे रखा है चिल्ड्रंस डे पे सेलिब्रेट किया गया, उसके ऊपर आपको क्या करना है, नोटिस लिखना है। और ऑप्शन में जो है वो क्या है, वो accepting invitation, informal reply accepting invitation का आया है। अब दूसरा देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो रिपोर्ट लिखनी है। रिपोर्ट किस पे लिखनी है, food poisoning in a marriage dinner, कि मैरिज डिनर के अंदर फूड पॉइजनिंग हो गया उसके ऊपर क्या करनी है, रिपोर्ट लिखनी है। और ये पाँच नंबर की होगी। और ऑप्शन में जो क्वेश्चन मिलेगा वो translate the following passage into Hindi, एक पैसेज दे रखा है उसका हिंदी में ट्रांसलेशन करना होगा। तो जो आपको अच्छा लगे वो आप ही कर सकते हो। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है लेटर से रिलेटेड होगा। तो लेटर आप देख सकते हो इसके अंदर कंप्लेनिंग लेटर है और बिजनेस लेटर है और दूसरा जो आप देख सकते हो दूसरा लेटर टू एडिटर है। जो भी आपको अच्छा लगे वो आप ही कर सकते हो। सेक्शन सी देखिए, सेक्शन सी ग्रामर का होगा। चार टॉपिक आपके यानी कि सिलेबस के अंदर है ग्रामर के और आठ नंबर की यानी कि ग्रामर होगी। तो देखिए जो पहला जो सेक्शन सी में सिक्स नंबर जो क्वेश्चन है वो क्लोजेज का होगा। इसमें दो सेंटेंस दिए होंगे, प्रत्येक सेंटेंस एक एक नंबर का होगा। दो सेंटेंस को जोड़ करके आपको एक सेंटेंस बनाना है। ये जो क्लोज वाला जो पार्ट है जो आपके टेंथ में था सेम वैसा ही है, कोई अंतर नहीं है। दो सेंटेंस दे रखा है, वूम का प्रयोग करना है और एक को क्या करना है आपको वेयर से जोड़ते हुए एक सेंटेंस बनाना है। और इस तरह से ये क्लोज जो टेंथ में थे तो कोई नई चीज़ नहीं है। और अब कंबाइन करना है, सातवां जो पर्सन है सिंथेसिस का है, इसमें सिंपल सेंटेंस में यानी कि बनाना है इसका, और दूसरा का कंपाउंड सेंटेंस में आपको चेंज करना है। उसके बाद देखिए जो प्रीपोजिशन रह गए और फ्रेजल वर्ब रह गए, इनके एक एक दो दो पर्सन यानी कि इस तरह से आएंगे। आपको ऑप्शन भी मिल गए कि इनमें से कौन सा यानी कि होगा, जो भी राइट ऑप्शन है इनमें से आप लिख सकते हो। अब सेक्शन डी देखिए स्टूडेंट्स, ये भी एक नई चीज़ आपको अब की बार देखने को मिलेगी। नई चीज़ ये है कि अब की बार आपके पेपर के अंदर सीन पैसेज दिया हुआ होगा।
टेंथ क्लास की भांति। इससे पहले ट्वेल्थ क्लास में सीन पैसेज नहीं पूछा जाता था। तो सेक्शन डी जो होगा उसमें सीन पैसेज आएगा और छः नंबर का होगा। और छः नंबर का जो सीन पैसेज होगा वो आप देख सकते हो, अपनी जो फ्लेमिंगो यानी जो बुक है उससे एक पैसेज दिया होगा और उसके छः क्वेश्चंस दिए होंगे। छः क्वेश्चंस में से स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा, चार जो क्वेश्चंस होंगे वो तो डिस्क्रिप्टिव होंगे और पांचवा और छः छठा जो क्वेश्चंस होगा उसमें पांचवें में एक में आपको क्या करना होगा, सिनोनिम्स लिखना होगा और एक में अपोजिट लिखना होगा, तो पर्यायवाची लिखना होगा और विलोम शब्द आपको लिखना होगा। ये छः नंबर का होगा। उसके बाद देखिए एट्टी वर्ड्स के अंदर आपको बड़ा प्रश्न भी आएगा फ्लेमिंगो बुक से, दो में से आपको एक करना होगा और ये चार नंबर का आएगा। तो आप देख सकते हो बड़े प्रश्न दो दे रखे हैं और इनमें से आपको एक करना होगा। नेक्स्ट देखिए ग्यारहवां जो प्रश्न है इसको बीस से पच्चीस वर्ष में करना है। तो फ्लेमिंगो बुक से दो छोटे प्रश्न आएंगे वो दो ही आएंगे और ये दो दो नंबर के होंगे। आप देख सकते हो ये दोनों क्वेश्चंस कि how did the author start learning swimming, कि कैसे लेखक ने यानी कि स्विमिंग सीखना शुरू किया, या what were the options, क्या ऑप्शंस थे सोफी के लिए ड्रीमिंग के पूरा होने का, और जेंसी ने उसको डिस्करेज क्यों किया, निरुत्साहित क्यों किया। उसके बाद देखिए बारहवां प्रश्न जो कि reference to the context with explanation आपको करना है, छः नंबर की होगी। आपकी जो पोइट्री सेक्शन है उसमें से दो स्टेंजा दिए होंगे, कोई दो पोइम से, और उनमें से आपको कोई एक स्टेंजा की एक्सप्लेनेशन करनी होगी। ये छः नंबर की होगी। अब देखिए पोइट्री सेक्शंस के अंदर जो क्वेश्चन आएंगे एक बड़ा प्रश्न आएगा जो एट्टी वर्ड्स में लिखना होगा और ये चार नंबर का होगा। चार नंबर का जो होगा दो में से आपको एक करना है। तो देखिए एक तो समरी लिखनी है कीपिंग क्वाइट की, और ऑप्शन में जो है वो है Aunt Jennifer's tiger portrait male tyranny in our society. तो एक्सप्लेन दिस आइडिया, इस आइडिया को यानी कि आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट देखिए बीस से पच्चीस वर्ड्स के अंदर आपको यानी कि करना है पोइट्री की क्वेश्चन है दो दो नंबर के कि why are the young trees described as sprinting, what message does the poet convey through this poem. तो ये हो गए। उसके बाद देखिए आपकी जो विस्तास बुक है उससे एक बड़ा प्रश्न आएगा। एक तो इस तरह की आप क्या इन्फर करते हो सेम्स लेटर का टू चार्ली, जो चार्ली को यानी कि दिखा था, और दूसरा in what way did Zitkala Sa rebel, किस वे में जितकाला सा ने विरुद्ध विद्रोह किया अपने लंबे बालों को यानी कि बचाने के लिए कि उस उसे सिंगल ना किया जाए। तो ये दो में से आपको एक करना होगा। नेक्स्ट देखिए आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, in about 20 to 25 words. तो ये दो दो नंबर के प्रश्न हो गए, विस्तार से दो प्रश्न आएंगे। और सबसे नई चीज़ स्टूडेंट्स आप देखिए 17 प्रश्न आपके टोटल होंगे। और जो विस्तार जो बुक होगी उससे ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चंस आएंगे वो केवल विस्तार स्टोरी वाली जो बुक है सप्लीमेंट्री बुक उससे 6 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आप देख सकते हो किस तरह के यानी कि 6 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आप स्टोरी वाली बुक है उसको आप अच्छे से यानी कि ज़रूर पढ़िएगा, कहीं ऑब्जेक्टिव टाइप वाले जो क्वेश्चन है वो आपके गलत ना हो जाए। तो स्टूडेंट 6% तो ये हो गए जो ऑब्जेक्टिव टाइप के रूप में है, और 6% ही कौन से होंगे, उस अनसीन पैसेज से होंगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। तो इस तरह का स्टूडेंट्स आपका ये पेपर रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ आप अपनी तैयारी इस पेपर के हिसाब से जारी रखोगे। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.